नमस्कार दोसों स्वागत आपने चनल जेके स्टूडेन पॉइंट डेसी वाइज यूट्यूब चनल में आज की वीडियो में बात करेंगे दसमी और बार्मी के रिजल्ट की कंफर्म डेट के बारे में आपको बताद की शोचल मीडिया प्लेफार्म से कोई भी शोचल हैंड जल नहीं था जिसके जरिये जेके बोस्की को अपडिर्स में करा रही अब लोगों के नोटिस सामने आ चुका है इस नोटिस के बताएंगे कि दसमी और बार्मी का रिजल्ट आपका कब तक जारी हो सकता है आपको बताद की ओमर उजल्ला की ऑफिचल न्यूज पेपर में जबन के आप लोगों के चेर्मैन जो है बोड की जेके बोस्की बो उसका नाम है बिना पंडिता उसने एक रिपोर्ट दी है मीडिय को इंट्र प्रभू दिया है उस इंट्रभू में रेजल्ट्स के बारे में क्या बोला है इस वीडियो में कवर करना ब बले है आको हमाता बीडेटेल जानकारी कॉन कोट से डाकुमेंट्स कब से कब तक अधिमेशन इन सभी की जानकारी जेकी स्टूडेंट पॉइंट जूटीब चैनल पर ही मिलती है हमारा इंस्टाग्राम पेज जा अगर न्यूसपेपर आप लेना चाह रहे हैं पूरा न्यूसपेपर हैं हमारे इस आर्टिकल को पढ़ेंगे और इसमें बदाएंगे कि क्या लिखा हुआ है रिजल्ट कब तक आएगा इसमें आर्टिकल में पूरा बताया है कि दस्मी क्लास के कितने बच्चों ने पेपर दिया हुआ है आप लोगों मदाया दे कि संमर जोन दसमी और बारमी का पध्रिनाम जुलाई के दूसरे सब में चा में किन्यूर सब दो निकाल दो यार जल्दी उन्होंने एर फोर्स का फारम फिल करना है एर फोर्स के फारम 24 जून से लेकर 5 जुलाई के बीच में लग रहे हैं, तो आप लोगो रिजल्ट सेकंड वीक में बता रहे हैं, आप लोगो रिजल्ट जुलाई महीने में बता रहे हैं, अगर जुलाई ये को रिजल्ट आएगा तो क्या एरफούर्स का फिल कर पाएंगे बच्चे नहीं अगर आपको बता दे कि 12th क्लास वाले बच्चे आपकी डेटा वर्थ क्या है कमेंड करके जुरू बताएं क्योंकि 2005 जून के अंदर अंदर आपकी डेटा वर्थ है तो आप लोग एरफोर्स का फिल कर सकते हैं बट आपके पास बार्मी पा आप लोग फुस्ट बीक में ही निकाल दो अगर फुस्ट एक तारीक वह भी रिजल्ट निकालते हैं ना तो फिर भी बच्चे तीन-दो-थीन-चार तक फांफिल कर सकेंगे तीन-चार दिन हो जाएंगे अगर रिजल्ट शेय के बाद निकालेंगे तो फिर क्या फाइदा हर जल तो आए जाना वेट उसको शोड़ो पहले इसे आर्टिकल को पढ़ ले इसका क्या बात है हम लगतार इस पर चर्चा करेंगे और भी वीडियो जाने बाली है बिल्कुल ओफीच चैनल एकदम हम लगतार नियूजपर पर नजर बनाए रखते हैं और फिर फ्यूचर म एक लाख साथ हजार पांसो बच्चे जो है वो दसमी कालास में हैं और बार्मी बोर्ड प्रिक्षा दी थी जिनके लिए बारा सो पैंसर प्रिक्षा केंदर बनाए थे प्रिक्षा संपन होने के बाद बोर्ड ने उत्तर परिस्तों को की जान श्योगर कर दी है जिसे पूर सबता में जारी हुआ था बोर्ड प्रिक्षा को परणाम जारी होने के बाद काल्जों में दाखिला परिक्रिया शुरू होगी समर्जुन कोबिड की मात का आफ लाइन मोड पर प्रिक्षा लीगी थी कोबिड के कारण पिछले वर्ष पिश्य पर्ष यह थोड़ा देखा कमर है और थोड़ा समय लगेगा संबाबित जुलाई के दूसरे सुपता में परिनाम चारी होगा फिलाल आपको बदादिक पहले भी आ सकता है अभी एक बरिष्ट अधिकारी ने उन्हें बताया है जैने की बरिष्ट अधिकारी आप लोग सोच देते की चेर परसिन होगी जै रिजल्ट जो है बनके त्यार हो गया है सिर्फ अपडेट करना भी और बेरिफाई करके अपडेट सुन्रों कर देना है और अपडेट जी है ओके सर ओके अपडेट करना है भी रिजल्ट और रिजल्ट अपडेट कभी भी हो जाएगा यहां पर सेकिंड वीक आप चुलाई में कर रहे हैं तो सेकिंड वीक बहुत लेट हो जाता है हमारी बोर्ट से लगातार अपील रहेगी हम ग्रिवेंस और मेल के जरीए भी बोर् काम लग रहे हैं रिजल्ट आप लोग पहस्ट तारिक तक निकाल दो बार्मी का प्रतस्मी का अफशे तारी के बाद भी निकाल सकते हैं क्योंकि उनको अभी इतना नहीं है इसलिए लगतार अपडेट्स के लिए पिशली बार सेमटी लाइन फीजी रही था नासी फ़िए थी पिशली बार रीजल्ट सेम्टी न मतलब कि सो में से सेम्टी नान बचे पास हुए थे कि अगर सो लड़के हैं तो उस लड़के शेत्रपास हुए थे पिशली वर्ष दसमी की बोड प्रिक्षा 30 जून को जारी हुई थी बोड प्रिक्षा 38, 70 फीज़े दी 70 फीज़ भी दसमी का रहा था और लड़कों का ब्रेनाब पिश्चत 75 फीज़े दी और लड़कें का 80 फीज़ दी रहा था आपको समझागे अगर नहीं समझाई तो इस्टाग्राम स्टोरी देख ले ना इस्टाग्राम बेज फालो कर लो वहाँ पर मैं इन जो जो इसमें डाटे लिखे हैं इनका डेटेल स्टोरी में बता दूंगा ओके आप हम लगातार बोर्ट से बील करें कि कालेज का डिमिशन बलत तो निकाल दना चाहिए कम से कम वार्मी बल्ले बत्यों को अपना फ्यूचर डिसाइड करना होता है इंटरेस्ट देने होते हैं उन्हों आकले आगले कालेज का कोई कि यह बत्चोर इंजिन्इरिंग करनी है कि रोडर पता ने क्या कर रहा है बठा देकते हैं हाँ पा पहले आठ जुलाई से पहले दसमी और बारमी का रिजल्ट आपके पास होगा और रिजल्ट की परसेंटेज 80 के आसपास रहने वाली है 80% मतलब 100 में से 20 बंदे और 1000 में से 200 बंदे फेल होंगे ये भी बता रहा है ओके फेल अवाले डरे न इतने वो कुछ होते हैं बड़े कम हैंब लिए लेवस्में रेडक्षिन है 30% कमेंट करके जो बताएं कि आप लोग को कि मार्स कितने अप्टेंध होने बाले हैं क्या आप लोग अक्साइटड है एरफॉर्स का फार्म फिल करने के लिए यूँकि एरफॉर्स और नेवी लगने बाले नेवी का भी नहीं लगा बट एर फोर्स का फार्म स्टार्ट हो गया ना उसका टेंशन है बच्चों को बार बर उपर फुर्चुनिटी नहीं मिलता इस बार बगेंसी भी आच्छी है फिर क्या पता अगली बगेंसी आएगी कि नहीं आएगी इसलिए ओके